दोस्तो भारतियंदा पार्टी का हर्याणा के अंदर सूपड़ा साफ होने जा रहा है ये बात मैं नहीं कहा रहा हूँ या मेरे चैनल नहीं कहा रहा है बलकि भारतियंदा पार्टी में इसकदर बगावत और भगदण के हालात बने हुए खासकर हर्याणा में जिसने मोदी श अपरतस तरीके से भगदन मची हुई है, समझ नहीं पा रही बीजेपी, कि करना क्या है, तोकि हलात अब उलके हाथ से बाहर निकल चुके हैं, हर्याणा में नायाप सिंग सेनी की सरकार में मंत्री नहीं स्थीफा मुपर दे मारा और साथ सा फैलान कर दिया, किसी भी कीमत पर बीजेपी सरकार नहीं मना सकती, नमस्कार मैं हूं प्राजबल कौतम और आप देख रहे हैं ता हिंदोस्तान पोस्ट, हर्याणा गले की हटी तो बनाई है, लेकिन एक चीज़ और महत्पून है बीजेपी के लिए, लिटमस टेस्ट के लिए, जी हाँ, लोग लगातार आती थी कि वहाँ किस तरीकी की लहर है इस तमय तेश में, क्या लोग सबाद चुनावों के दोरान जो लहर बनी थी, जिसने लुटिया डुबो दी बीजेपी की वैसे ही है, इसलिए हर्याणा पे उन्होंने दाब लगाया, और जो दाब लगाया उसका असर देख लीजे, ख़बर सबसे पहले देखी, डिली एंटरने चापी है, डिने की ख़बर है, मंत्री विदायक 24 गंडे में 22 निताओं का इस्तीफा, हर्याणा में पहली लिस्ट आते ही बीजेपी में भगदर, हर्याणा विदान सबाद चुनाव के लिए बीजेपी ने भुदवार को 67 उम पर्टी से इस्तीफा दे दिया, इन में इसे कुछ नेताओं निताओं निताओं नितालियत चुनाव लड़ने का एलान कर दिया, अब रणजीर सिंग चौटाला है, कोई परे इसे समझ लीजेए और जटका बीजेपी के लिए कैसे समझे, रणजीर सिंग चौटाला पूर प्रदान मंत्री देविलाल चौटाला के बेटे हैं, उन्होंने निर्डने अपने समर्दकों के साथ बैठक के बाद लिया, हम निर्दलियत उम्मीदवार के तोर पर चुनाव लड़ेंगे, रतिया सुरक्षित सीट से विदायक लक्षमर दासनापा ने टिकिट ना मिलने पर पार्टी छोड़ दी, पूर मंत्री कण देव कंबोज ने भी पार्टी दोरा उनकी उम्मीदवारी को नर्दर अंदास किये जाने के बाद, प्रदेश भाजबा के OBC मोर्चा के प्रमख पतसे स्तीफा दे दिया, यानि कुल मिलाकर ताबर तोड इस्तीफे हरियाना के इंदर गिरे हैं, बीजेपी चुनाव लड़कर सरकार में आना तो दूर, पहले ही हाफ हो गई है, और साफ होने में वक्त नहीं बचा है, अब आपको ख़बर दिखाने जा रहा हो, दिखिए, या आस्सक ने खबर लिखी है, और क्या लिखा, हरियाना सरकार में मंत्री इद्वारों की शुरुआती सूची में नौ मौजूद अविदायकों को जगह नहीं थी, जिक इतना मिलने से नाराज हरियाना की मंत्री रणजीर सिंग चौटाला है, अपने पस से स्तीफा दे दिया, रणजीर सिंग चौटाला ने स्तीफा देकर सरकार से अलोग होने का फैंसला किया, जिससे हरियाना की सियासत में हल चल मच गई, मैं पहले भी कहता रहा हूँ और आज भी कह रहा हूँ, दरसल किया है, बीजे पी के साथ हो खासकर मूदी शाजब से आए, ये तेह करते हैं कि कौन बुज़ूर गो गया, कौन इनके मापदंड पर सही नहीं उत अलग है कि जनता ने इस बार अकल टिकाने लगाई तो शिवरा सिंग चोहान को फिर से सग्री, राजनीती में लाना पड़ा, वसंद्रा, राजी सिंधिया की मदद मागने पड़ी, फिलाल ये करते रहते हैं, इसमें आगे खबर किया है, रंजी सिंग चोटाला ने अपने कि उरानिया विदान सवा सीट से निर्दली प्रतियाशी के तौर पर चुनाव लड़ेंगे, मतलब पहले से ही इनके पास हालात खराब है, कुछ लोग इससे बहुत बड़ी रोनी थी बताने कि देखिये, टिकेट नहीं थी, हम पर ये नेता हैं, हम पर फौज नहीं आपको लगता है कि सत्ता के लिए आपने इन लोगों को आगे बढ़ाया, ठीके ना, अब उस बाद जनता की नहीं सुन रहे थे, इनकी सुन रहे थे, अब चुनाव करीब आए तो जनता सर्वु पर ही है, अब जनता त्या करेगी, इसलिए बीजेपी अपने आपको साफ कुछ करीम कितने पाक साफ है, लेकिन जन विदायकों ये टिकेट काटी गई है, उन्हों नहीं इनका जीना दूबर कर दिया है, अब आप ज़रा सोचिए, एक तरफ कॉंग्रेस का एक प्रत्याशी, किसी भी सीट पर, दूसरी तरफ बीजेपी का प्रत्याशी और तीसर र जाएगी, यानि बीजेपी वैसे भी, इस समय मैं कहरें में कोई गुरेज नहीं, अच्छूत्री हो गई है, बीजेपी छोड़ छोड़ कर लोगों का भागना, ताबर तोड़ स्तीफे किरना, वो भी चुनाव से ठीक पहले ये बताता है, बीजेपी भंगदर जैसे हालात है, अब देखिए, एविपी न्यूज ने खवर चापी, क्या हर्याना, मैं तीसरी बार जीतेगी, बीजेपी, रणजीस चौटाला ने की, बड़ी वह विश्यवारी, क्या बताया है, इनकी नाराज़गी क्या प्या है, पहले समस्ते चली, ये देगी मैं आका ना, इनका ह साउस का सबसे पुराने मेंबर हूँ, मैं विदान समा में निरदली ये जीत कर आया, किसी पार्टी के रहमो करम से नहीं जीत कर आया हूँ, मेरा बीजेपी से रिष्टा सिर्फ तीन महीने पहले बना, हर्याना में बीजेपी के हैट्रिक जीत के दावी पर नोनों ने काई कि इस बार हर्याना में बीजेपी चरी गई, तो दोबारा हर्याना में बीजेपी नहीं आएगी, इस बार चरी गई तो कभी नहीं आएगी, मतलब आप साफ-साफ कह दिया गया है, इनकी तरफ से बड़ी बभश्यमानी की गई, इसी समद्दीत एक और लोक सभा चुनाब म लड़ा, तो इनकी तरफ साफ से बता है में तो इस्तीफा देकर चुनाब लड़ा इनके लिए, मैं कारे करता हूँ, मेरे कारे करतान निर्दरी चुनाब लड़ने के लिका है, ये तबाम बातें निकल कर आ रहे हैं कि रणजीर सिंग चोटाला ने आगी की रणीती तेह कि इसलिए जैसे दुशन चोटाला की तेहें जिली ओOR्या लेकर ञानी सियास्ती निर्वात सियास्ते हैं कि वहान Chiliili जाश में जिली खश्ता ही गाले के वह बातें हरूना हो अगर आप चोटाला परिवार को देखे हैं, इस समय जरूर राजनेतिक तोर पर थोड़े कमजोर हुआ और इसलिए बीजेपी आगे बढ़ पाई, बीजेपी कदम इसलिए वहाँ पर सेट कर पाई, इन्हीं की बदोलत था, शुरू आथ में भी देखेंगे, अब क्या है, अ बीजेपी के लिए सबसे बड़ी टीम्शन ये है कि नए प्रत्याशियों पर दाव लगा कर वो सिर्फ अपनी साख बचाने की कोशिच भर कर रहे है, लेकिन ये बात विस सच है, कि जिन नेताओं के दम पर वो चुनाप जीतते रहे, माहुल बनाया, ग्रियेट किया, उनक नजर अंदास करना, तरकिनार करना, बीजेपी के लिए खत्रे से खाली नहीं है, नमस्कार